हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है TeamViewer कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है TeamViewer और इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट या सेकेंड ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं TeamViewer का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस लिंक को कॉपी कर लीजिएगा, अपने ब्राउजर के यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अलग अलग ऑपरेटिंग के हिसाब से यहाँ पे आपको डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा। यदि आपके केस में विंडो सेलेक्टेड नहीं होगा तो यहाँ पे क्लिक करके आपको विंडो सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा TeamViewer विंडो, यहाँ पे 64 बिट के लिए डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा। यहाँ से आपको 32 बिट का डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, आप जिस भी पीसी या लैपटॉप के अंदर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं उसके अंदर कितने बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम है सबसे पहले वो आपको पता कर लेना है। यदि आपको पता करना नहीं आता है तो चलिए मैं सबसे पहले वो बता देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, डेस्कटॉप के ऊपर जाना है। डेस्कटॉप के ऊपर आने के बाद यहाँ पे आपको दिस पीसी दिखेगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे चेक कर लेना है सिस्टम टाइप के आगे क्या लिखा हुआ है। यदि आपके केस में यहाँ पे 32 बिट लिखा होगा तो आपको क्या करना है, 32 बिट का EXE download करके इंस्टॉल करना है। यदि आपके केस में यहाँ पे 64 बिट लिखा होगा तो आपको क्या करना है, 64 बिट का EXE download करके इंस्टॉल करना है। वैसे आप 64 बिट के ऑपरेटिंग सिस्टम में 32 बिट या 64 बिट दोनों में से कोई सा भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा 64 बिट के ऑपरेटिंग सिस्टम में 64 बिट का ही एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना चाहिए। मेरे केस में 64 बिट है, इसलिए मैं आपको 64 बिट का एप्लीकेशन डाउनलोड करके इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। सेम तरीके से आप 32 बिट का EXE download करके इंस्टॉल कर सकते हैं। चलिए अभी हम इसको यहाँ से क्लोज करते हैं, फिर से वेबसाइट के ऊपर चलते हैं। यहाँ आने के बाद आपको क्या करना है, यदि आपके केस में 32 बिट है तो यहाँ से क्लिक करके 32 बिट का EXE download कर लेना है। यदि आपके केस में 64 बिट है तो आपको क्या करना है, यहाँ से क्लिक करके 64 बिट का EXE download कर लेना है। मेरे केस में 64 बिट है, इसीलिए मैं 64 बिट का EXE download करने के लिए यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप जहाँ पे भी EXE को सेव करना चाहते हैं वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से EXE download हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव किया है। वहां पे आपको इस तरह से दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा कोई भी एप्लीकेशन आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर मोड में इंस्टॉल करना चाहिए। इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो आता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको कोई चेंजेस नहीं करना। यदि डायरेक्ट आप इंस्टॉल करना चाहते तो यहीं रहने दीजिएगा। यदि आप इंस्टॉल करना नहीं चाहते, केवल रन करना चाहते तो आप ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको इंस्टॉल करके दिखा रहा हूँ, इसलिए मैं इंस्टॉलेशन करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इंस्टॉलेशन होना शुरू हो जाएगा। इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको तीन क्वेश्चन पूछेगा। यदि आप कमर्शियल यूज करना चाहते तो पहला सेलेक्ट कर सकते हैं, यदि आप पर्सनल यूज करना चाहते तो आप सेकंड सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आपके पास कमर्शियल लाइसेंस पहले से ही है और उसको आप कमर्शियल यूज करना चाहते तो आप थर्ड ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं अपने केस में पर्सनल यूज कर रहा हूँ, फ्री वर्जन यूज कर रहा हूँ, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ। इसके बाद आपको फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ब्राउजर में एक पेज ओपन हो जाएगा। अब आप या तो इसको यहाँ से क्लोज कर सकते हैं या नहीं तो ब्राउजर को आप मिनिमाइज कर दीजिएगा। मिनिमाइज करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं ये TeamViewer ओपन हो चुका है। अब आप इसको यूज कर सकते हैं। यदि आपको जब भी दोबारा ओपन करना होगा तो यहाँ से क्लोज कर दीजिएगा। यहाँ से आप डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं या नहीं तो आप सर्च बार में जाके सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। इंस्टॉलेशन होने के बाद यदि आप इस EXE को सेव करके रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं, या नहीं तो आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो इसको आप डिलीट भी कर सकते हैं। TeamViewer ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको आईडी दिख जाएगा, ये आपका आईडी है, सामने वाले जिसको भी आप देना चाहते हैं ये आईडी दे दीजिएगा। उसके बाद वो पासवर्ड पूछेगा, ये पासवर्ड दीजिएगा, तो सामने वाला आपका सिस्टम ऑनलाइन कनेक्ट करके जो भी हेल्प लेना चाहते हैं या जो भी आपको यूज करना चाहते हैं वो कंट्रोल कर सकते हैं। यदि आप किसी और का सिस्टम कंट्रोल करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, उसका आईडी ले लेना है, उसका आईडी यहाँ पे आपको डाल देना है, या नहीं तो आप यहाँ पे भी डाल सकते हैं। दोनों में से आप कहीं भी डाल के यहाँ पे कनेक्ट करके उसका सिस्टम भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से इसको यूज कर लीजिएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.